बाई और बेनों इस चुनाव में देश के सामने दो मोडल है एक तरफ हम लोग है मोदी है भाजपा है एंडिये है हम लोगों का रास्ता क्या है हम लोगों का रास्ता है संतुष्टी करन हर किसी को संतुष्ट करना संतोस देना और दूसरी तरफ सपा हो कॉंग्रेस हो गमंडिया गड़बंदन हो उनका मोडल है तुष्टी करन अपीजमेंड देश में जब सपा कॉंग्रेस का तुष्टी करन मोडल चलता था तो सिर्फ और सरफ कुछ परिवारों का ही लाब हुआ सामाजिक न्याई पर उस नाम पर गरीब दलीद पिछडों के साथ छल हुआ है छल अपराद हुआ है कच्चे घर गंदा पानी खुले में सोच न जाने कितने अपमान बिजली गैस का अभाव जरा कोई इस बच्चे से फोटू ले लीजिए उस बच्चे को इतने प्यार से आया है पेटे थोड़े आगे आजाओ तुम पेटा आगे आजाओ थोड़ा जरा एस पीजी वाले आप उसको बेचारी को परिशान मत करो देखिए कितना बढ़िया स्कैट बना के लाया है वा खुद बनाते हो पेटा खुद बनाते हो अचा पीजे तुम्हारा नाम लिखा है पीजे तुम्हारा नाम पता लिखा है हाँ तो मैं चिठी लिखूंगा तुझे देखे तुम इतना अच्छा बनाते हो तुम पढ़ाई भी उसी में करना तुम बहुत अच्छे आटिस्ट बनोगे करोगे साथियों कैसे अभाव में जीना पड़ता था बिजली नहीं गैस के चुले का तो सबाल नहीं राशन नहीं अस्पताल में इलाज नहीं नव जवान के लिए परलायन करने के सिवाए कोई चारा नहीं और वो वहाँ जहां जाते थे वहाँ भी चैन से नहीं रह सकते थे उनकी पीट पीछे यहाँ दबंग मापिया गर और जमीन पर कब्जा कर लेते थे जब वापिस आते थे तो गरी और कोई और बैठ जाता था भाई यो बहनों मोदी के संतुष्टी करान सेटिसफेक्शन संतोस वाला मोडल ने यह स्तिती बदल दी है यूपी में भाज पाने जमीन मापिया यह जो उद्योग चल रहा था ना जमीन मापिया की कमर तोड़ दिये कमर अब नागरिकों का हीत सरवोपरी है जो जोनपुर में राशनकार बना है अब उसी पर मुंबई जाओ, सुरज जाओ, एदरावाद जाओ, मुप्त राशन उस पर मिल जाएगा क्योंकि मोडी ने वन नेशन वन राशनकार लागू कर दिया है यहाँ यूपी में पचास लाग पक्के घर लाबार्तियों को मिल चुके हैं इस में से एक लाग गर यहीं ये जोनपुर जिले में मिले हैं अब एक लाग गर एक जिले में मुझे बताईए हर मां मोडी को आसिरवाद देगी के नहीं देगी पिर एवियम एवियम करके चिलाते हैं अरे इनको मालूम नहीं है ये EVM का खेल नहीं है ये हर मा बहन के आसिरवार है जिसको रहने के लिए पक्का घर मिला है और मुझे कभी कमी मोका मिल जाता है तो मैं इन लाबारतियों के घर में जाके देखता हूँ इन में सोचालय, नल से जल, बीजली, सस्ता सिलिंडर ये सारी सुज़दाएं गर के साथ होती हैं तिरफ चार दिवारे नहीं गर याने पक्का घर और जातातर घर हमारे समाज का रिवाज कैसा है मेरी माताई बेहनों को जरूर बता देना मेरी ये बात जरूर बता देंगे आप लोग हमारे याँ परंपरा क्या थी? गर है तो पती के नाम ये क्या बढ़िया मोदी योगी बना लायो भाई? और ये मोदी तो इतना सुन्दर लग रहा है क्या बढ़िया मेकप किया है भाई? और हाथ भी बढ़िया वाँ दोनों मोदी योगी बनके आगए शाबाद शाबाद बहुत बढ़िया किया आपने देगे साब अक्मारवालों की नजर मेरे से हड़ गई आप पर आगई बढ़िया है वाँ ये मोदी को तो हाथ भी लड़ा भी आ गया है आज जब आता है बहने सुनिए भाई उन बच्चों को बढ़ाईए परिशान मत कीजिए बहुत आभारी हूँ देखिए हमारे समाज में कैसा रहा गर है तो माली कौन कोई पती या पुत्र दुकान है तो माली कौन पती या पुत्र गाड़ी लाए तो माली कौन पती या पुत्र खेत है तो माली कौन पती या पुत्र हमारी माताओं बेहनों के नाम पर कुछ नहीं ये मोदी ने कह दिया नहीं चलेगा और इसलिए मोदी जो गर देता है न वो महिलाओं के नाम पर देता है और मेंने तो ताहि किया है मैं तीन करोड लगपती दिदी बनाने वाला हूँ तीन करोड लगपती दिदी और मैं आपको एक और गारंटी दूँगा जिनको भी गर, गैस, पानी का नल नहीं मिला है मेरा एक काम करोगे आप लोग हाथ उपर करके सब के सब बताओ तो बोलूँगा मेरा एक काम करोगे पका करोगे जड़ा हाथ उपर करके बताइए मेरा एक काम करोगे देखिए इस चुनाओं में आप जहां जहां जाएंगे और हो सकता है किसी गाओं में एक दो परिवार ऐसे मिल जाए जिन को अभी पक्का गर नहीं मिला है किसे को नल से जल नहीं मिला है किसे को गैस का connection नहीं मिला है ता उसको नाम पता लिख कर के मुझे बेच दीजिए और उसको कह दे ना कि मोदी जी ने guarantee दीए कि चार जुन के बाद जब तीसरी बार सरकार बनेगी तो जिनको अभी गर मिलाने उनको मिल जाएगा जिनको गस नहीं मिलेगा मिल जाएगा यह मेरा काम करोगे मुझे सब को देना है क्योंकि मेरे लिए तो यह माताओं बहनों की पूजा है भक्ती है मेरी ये भक्ति मैं करूंगा और प्रसाज मैं चड़ाऊंगा उनके लिए पक्ता गर ये मेरी भक्ति है